अब थोड़ा बुक के बाहर के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। यही सारी चीजें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस की हुई हैं, लेकिन एक बार फिर से यहाँ पर थोड़ा सा देखें बच्चों। अब इस क्वेश्चन के अंदर वही सिस्टम वही है, function x equal to zero पर कंटिन्यूअस है तो ए की वैल्यू फाइंड करना है। ये जो ए नजर आ रहा है इसकी वैल्यू फाइंड करके बतानी है हम लोगों को। क्या प्रोसेस होगा सोचो, अभी अभी तो बताया क्वेश्चन। फंक्शन कंटिन्यूअस है, इसका मतलब right hand limit, left hand limit और वैल्यू ऑफ फंक्शन तीनों सेम रहने वाले हैं। जो इजीएस्ट पार्ट है उसको पहले प्रेजेंट कर दो। X इक्वल टू जीरो पर फंक्शन की वैल्यू एफ ऑफ जीरो कितना दिया हुआ है, ए। फिर आर एच एल की बात कर लो, फिर एल एच एल की बात कर लो। ये देखो पहले ये बता देते हैं, चलो लेस देन जीरो ये फंक्शन देगा लेफ्ट हैंड लिमिट, क्या देने वाला है, लेफ्ट हैंड लिमिट। बिल्कुल एक्यूरेट प्रेजेंटेशन, कॉमन तरीका हर क्वेश्चन का, कुछ नहीं बदलेंगे। Limit x tends to zero plus f of x, zero का जीरो प्लस का मतलब x is greater than zero, sorry यहाँ जीरो माइनस आएगा, एल एच एल की बात कर रहे हैं बच्चों, जीरो माइनस, जीरो माइनस का मतलब लेस देन जीरो, और लेस देन जीरो पे ये फंक्शन रहा आपका, तो limit x tends to zero minus, function आपने कॉपी किया one minus cos four x upon x square. Limit के टाइम पर मैं ये चीज अभी अभी इसका प्रूफ बताया था, याद आ रहा है? One minus cos four x upon x square की वैल्यू क्या निकल के आई थी, कराया ये क्वेश्चन मैंने अभी क्लास के अंदर थोड़ी देर पहले। क्या रिजल्ट था, एट। कितना आया था, एट। लेकिन अब अगर ये चीज डायरेक्ट याद है तो इसको डायरेक्ट मत छाप देना भाई, ये भी इंपॉर्टेंट होगा, इसका प्रूफ जाएगा बकायदा, मैं क्लियर कर देता हूं इसी जगह पर। तो आप इसको इस तरीके से बिल्कुल खत्म नहीं करेंगे कि डायरेक्ट एट लिख दिया। Limit x tends to zero minus one minus cos four x को आप लिखेंगे two sine square two x. देखो one minus cos four x को two sine square two x upon x square, है ना। फिर टू बाहर निकालना, थीटा को सेम बनाने के लिए टू से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई, जो भी दो से तीन लाइन का प्रूफ है वो आपको देना होगा बच्चों। जीरो माइनस टू, ये ऐसे लिखना है इसको, sine two x upon x का होल स्क्वायर, टू से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई। अब यहां वन कर देना, ये टू बाहर आकर टू इससे मल्टीप्लाई होकर एट बनेगा। पहले भी बता चुके हैं, एक बार फिर मैंने यहाँ प्रेजेंटेशन दिया, फिर क्लियर करें। फिर एक मेथड और डिस्कस करते हैं आप लोगों के साथ, रैशनलाइजेशन मेथड लिमिट का। जब आप राइट हैंड लिमिट निकालेंगे ग्रेटर देन जीरो पर फंक्शन की नेचर के अकॉर्डिंग क्या लगाना पड़ेगा, रैशनलाइजेशन। वेरी सिंपल, देखो इसी जगह अब मैं नेक्स्ट पार्ट डिस्कस कर रहा हूँ। यूँ तो वैल्यू आ गई बच्चों ए की, देखो अगर बात करें सिर्फ ए की वैल्यू निकालने की तो a is equal to eight आ गया। आंसर की बात करें तो आंसर तो निकल चुका है, लेकिन बोर्ड लेवल पर आप लोग ये तीनों चीज प्रेजेंट करेंगे। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो हम देखेंगे कि राइट हैंड लिमिट भी एट आनी चाहिए, तब जाके ए की वैल्यू फाइनल करेंगे। तो इस क्वेश्चन को बताने के आगे हम एक लिमिट का मेथड और डिस्कस कर रहे हैं साथ के साथ, है ना। तो अब आर एच एल बताते हैं तुम्हें। ये देखो right hand limit, limit x tends to zero plus, zero plus का मतलब ग्रेटर देन जीरो, ये फंक्शन कॉपी किया आपने। अब फंक्शन कहता है कि फाइनाइट वैल्यू तक पहुँचने के लिए मुझे रैशनलाइज कर दो, मैं आपको आंसर दे दूँगा। उससे पहले चेक करते जरा, x की जगह जीरो पुट किया, root sixteen, four, four minus four, zero, और ये x की जगह जीरो रखा, zero, indeterminate form. Finite value तक पहुँचने के लिए रैशनलाइजेशन, थोड़ा सा इसी जगह मैं डायरेक्ट करूँगा, इस पोर्शन को हटाता है, बहुत सिंपल। इस अपोजिट साइन से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये किया बच्चों आपने root sixteen plus root x plus four, okay. Same work denominator में आपको करना है, एंड प्लस फोर। उसके बाद की कैलकुलेशन बहुत सिंपल। जब भी रैशनलाइजेशन होगा, फैक्टराइजेशन का एक फॉर्मूला बनता है, a plus b, a minus b, a square minus b square, पक्का बनना है। अब थोड़ी सी कैलकुलेशन के साथ आगे बढ़े, एट नजर आएगा आपको, एट दिखेगा। पहले डिनोमिनेटर लिख लेते हैं बच्चों, ये वाला part, a square minus b square, factorization के साथ रूट हट जाएगा, सिक्सटीन प्लस रूट एक्स, और इधर फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और ये सिक्सटीन से भी सिक्सटीन साफ, ये रूट एक्स अपनी जगह न्यूमरेटर, और ये पोर्शन अभी मैं बिल्कुल एज इट इज लिख रहा हूँ, sixteen plus root x plus four. फिर देखो इस रूट एक्स से ये गया बच्चों, पहुँच गए। अब x की जगह पर आपने जीरो पुट किया, रूट सिक्सटीन बचा केवल, बाहर आएगा four, and four plus four मिलकर रिजल्ट होगा आपका एट। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन के अंदर आप तीनों चीज प्रेजेंट करेंगे। हर क्वेश्चन के साथ कहीं ना कहीं छोटे मोटे पॉइंट बोर्ड के रिगार्डिंग भी बता रहा हूं। इस क्वेश्चन के अंदर आंसर की उठा के देख लेना, बोर्ड ने जो आंसर की दी हुई है, बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है, तीनों चीजों के ऊपर मार्क्स दिए हुए हैं। अब जिस स्टूडेंट ने आरएचएल और वैल्यू ऑफ फंक्शन के साथ क्वेश्चन कर लिया, नंबर तो मिलेंगे लेकिन कुछ नंबर कट जाने हैं बच्चों। तो इन सब छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें आप लोग। नेक्स्ट, फिर देखो ये वाला क्वेश्चन, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं बच्चों, ये बुक का क्वेश्चन है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ये वाला क्वेश्चन, अब इसको मैं केवल हिंट दूँगा, आप लोगों को ट्राई करना, बहुत सिंपल, बोर्ड में आया हुआ question. Find the value of k, the given function is continuous at x equal to zero. Direct discussion है, देखो बहुत सिंपल। जीरो पर अगर कंटिन्यूअस है तो जीरो के ऊपर आप जीरो के ऊपर आर एच एल डिस्कस करेंगे, एल एच एल डिस्कस करेंगे और वैल्यू ऑफ फंक्शन निकालेंगे और देखेंगे कि ये तीनों बराबर करते हुए, इन तीनों को बराबर करते हुए के की वैल्यू आ जाएगी। तो इधर देखो x इक्वल टू जीरो पर फंक्शन की वैल्यू डायरेक्ट निकाल लो तुम, ये रहा, तो ये x की जगह जीरो, यहाँ भी zero, one upon minus one, तो f ऑफ जीरो की वैल्यू तो डायरेक्ट ही मिल रही है बच्चों, माइनस वन। अब ये फंक्शन किस कंडीशन पर डिफाइंड है जीरो के रेस्पेक्ट में अगर बात करें तो x लेस देन जीरो पर, तो x लेस देन जीरो पर इस फंक्शन के थ्रू आप क्या निकालेंगे, आर एच एल निकालेंगे या एल एच एल निकालेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे बच्चों। और ये अभी अभी कराया है क्वेश्चन, तो एक तो एफ ऑफ जीरो आ जाएगा और ये एल एच एल निकालना आप स्टार्टिंग में दे रहा हूं, limit x tends to zero minus ये फंक्शन उतारना one plus k x and under root one minus k x upon x. क्या करना है सोचो, ये फंक्शन क्या कहता है, जीरो बाई जीरो फॉर्म तो बन ही रहा है, बहुत क्लियर नजर आ रहा है, रैशनलाइजेशन। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन जस्ट अभी अभी बताया है, अपोजिट साइन से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई कर लोगे आगे, तो इसको इंट के साथ में छोड़ रहा हूं क्योंकि जस्ट मेथड रिपीट हो रहा है। फिर इधर आओ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड के अंदर, इजी है बट आया हुआ है बोर्ड के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। काम वही है, जीरो पर कंटिन्यूअस, तो ए और बी दो कांस्टेंट है इस बार, कांस्टेंट ए और बी की वैल्यू निकालनी, बहुत एक एक फंक्शन बहुत क्लियरली दिया हुआ है। x इक्वल टू जीरो पर फंक्शन की वैल्यू बहुत क्लियर टू, ग्रेटर देन यहां से मिलेगा आर एच एल, यहां से मिलेगा एल एच एल, तीनों को इक्वेट कर देंगे, एबीसी की वैल्यू साफ नजर आएगी। तो देखो, और मेथड भी डिसाइड करते हैं साथ के साथ। राइट हैंड लिमिट के अंदर कौन सा method, rationalisation, left hand limit के अंदर ट्रिग्नोमेट्री, ये दिख गई ट्रिग्नोमेट्री, साइन थीटा नजर आ रहा है। तो देखो ये चीज मैं बताता हूं, फंक्शन चूंकि कंटिन्यूअस है, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। सबसे पहले एफ ऑफ जीरो, थोड़ा सा मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं। एफ ऑफ जीरो की वैल्यू बच्चों की वन है, कितना टू। अब मैं आर एच एल की बात कर रहा हूं, right hand limit, limit x tends to zero plus zero plus, ये फंक्शन उतारा आपने, one plus b x minus one upon x, rationalisation के साथ आप आगे बढ़ेंगे, one plus b x plus one upon x, sorry under root One plus b x plus one कर दिया अपोजिट साइन से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई। वही फॉर्मूला बनना है फैक्टराइजेशन का, जैसा अभी बताया था, a plus b a minus b, root हटेगा बच्चों, a square minus b square, one का स्क्वायर वन अपॉन एक्स। अपने आप चीजें बनती चली जाती हैं, बस सही मेथड चूज करना आना चाहिए। ये देखो वन से वन गया, एक्स से एक्स गया, एक्स की जगह आपने जीरो डाला, ये वाली टर्म साफ, वन और one two, b by two, कितना आएगा बी बाई टू। तो ये देखो जैसे इन दोनों को बराबर करोगे बच्चों, बी बाई टू आपने यहाँ किया, बी की वैल्यू तो आ गई फोर, बाद में करेंगे हालाँकि। अब ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना है, बी बाई टू को वैल्यू ऑफ फंक्शन के इक्वेट करते हैं तो बी की वैल्यू आ गई फोर आ गई, लेकिन ए की वैल्यू निकालने के लिए अभी आपको लेफ्ट हैंड लिमिट भी निकालना होगा। कैसे आएगी लेफ्ट हैंड लिमिट, देखो जरा इसी जगह बताते हैं। देखो लेफ्ट हैंड लिमिट, अब पेन चलाना सीख जाना अच्छे से, प्रेजेंटेशन एक्यूरेट होना चाहिए। Limit x tends to G L H L zero minus less than zero, ये फंक्शन उतारा बच्चों आपने, sine of a plus one x plus two sine x upon x. तो जब भी ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन आए, थॉट दिमाग में जो आनी चाहिए वो क्या है, वही दो स्टैंडर्ड फॉर्मूले, sine theta upon theta one, tan theta upon theta one, sine है, उस फॉर्मूले के साथ आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले क्या करो, इस एक्स को दोनों टर्म से डिवाइड कर दो। डिवाइड हो रहा है, इसको सेपरेट कर लेते हैं बच्चों हम लोग। किस तरीके से सेपरेट होगा देखो, इसी जगह मैं थोड़ा बता रहा हूं। सेपरेटली दोनों टर्म्स को एक्स से डिवाइड करो, तो ये तो बहुत क्लियर नजर आ गया, limit x tends to zero sine x upon x की वैल्यू वन, क्लियर। लेकिन अभी ये पार्ट बाकी है, थीटा को सेम बनाने के लिए क्या करोगे, एक्स तो ऑलरेडी है, ए प्लस वन नहीं है तो ए प्लस वन से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई, तो बच्चों ये वाला पोर्शन भी आपका वन हो गया। फाइनली यहां बचेगा ए प्लस वन, देख रहे हो ए प्लस वन, और यहां से बचेगा टू, तो ये आएगा ए प्लस थ्री। तीनों को बराबर कर देना। क्या क्या चीज थी, वैल्यू ऑफ फंक्शन क्या था टू, आर एच एल क्या थी बी बाई टू, और ये था हमारे पास ए प्लस थ्री, बी की वैल्यू तो आ गई फोर, और इन दोनों को बराबर करते ही आपके पास आ जाती है ए की वैल्यू माइनस वन। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी देखने को आपको मिलेंगे डबल कांस्टेंट के ऊपर।
और देखें बच्चों, तो कंटिन्यूटी सफिशिएंट है जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं। फिर लिमिट और कंटिन्यूटी और इन सब चीज़ों का जो है एग्जैक्ट वापस एक छोटा सा रिवीजन डिफरेंशिएबिलिटी में भी देखने को मिलेगा। तो अगला टॉपिक डिफरेंशिएबिलिटी स्टार्ट हम लोग करेंगे। स्टूडेंट्स, डिफरेंशिएबिलिटी ये टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। एक्सरसाइज 5.2 के अंदर ये है, केवल दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10। लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल इन दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, हम कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करेंगे। क्या डिफरेंशिएबिलिटी होती है जरा डिस्कस करते हैं हम लोग। तो कोई भी फंक्शन बच्चों डिफरेंशिएबल कब होगा, पहले जनरल तरीके से उसको मैं क्लियर कर देता हूं। Differentiability of the function at a point x is equal to a हम डिस्कस कर रहे हैं। किसी पॉइंट के ऊपर किसी फंक्शन का डिफरेंशिएबल का होना कैसे चेक किया जाएगा, उसकी क्या कंडीशंस होती हैं, है ना। तो कोई भी एक फंक्शन अगर हम लोग लें एफ ऑफ एक्स और एक पॉइंट अगर हम बच्चों कंसिडर करें स्मॉल ए, तो इस पॉइंट के ऊपर इस फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी चेक करने के लिए आपको बहुत बड़ा वर्क नहीं करना है। देखो, इसके लिए आप फाइंड करेंगे राइट हैंड डेरिवेटिव और इसके लिए आप फाइंड करेंगे बच्चों लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, और ये दोनों वैल्यूज आपके इक्वल आनी चाहिए और साथ में वैल्यू होनी चाहिए बच्चों finite. R S D is equal to L S D और साथ में फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए। अब बात आती है राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव हम कैसे निकालेंगे, और डेरिवेटिव की डेफिनेशन के साथ इसका इन फॉर्मूलों का प्रूफ भी अभी मैं थोड़ी देर बाद डिस्कस करूंगा। लेकिन क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये फॉर्मूला आप लोग बिल्कुल डायरेक्ट याद रखें। राइट हैंड डेरिवेटिव जब भी आप कैलकुलेट करें इसी जगह से स्टार्टिंग होगी, f of a plus h minus f of a upon h, where h is greater than 0। तो राइट हैंड डेरिवेटिव के अंदर आपको ये फॉर्मूला काम में लेना है और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में क्या डिफरेंस है देखें जरा। Limit h tends to 0, f of a plus h की जगह बच्चों आप काम में लेंगे a minus h, f of a same रहना है, डिनोमिनेटर में थोड़ा सा ध्यान रखना है, h की जगह पर आप लेंगे माइनस एच। ओके, इन दोनों फॉर्मूलों की हेल्प से आप बड़ी आसानी से right hand derivative left hand derivative निकाल सकते हैं। लिमिट का असल कंसेप्ट आप लोग यहाँ पर यूज में लेने वाले हैं। अब इसी जगह पर बच्चों तीन चीजें हैं, जैसे अगर आप बहुत ध्यान से देखें ओवरऑल थ्री टर्म्स हैं जो हमें कैलकुलेट करनी होती है। देखो एफ ऑफ ए कॉमन है, है ना, और दो टर्म और आपके पास आती है as a function f of a plus h and f of a minus h. तो बहुत सेपरेटली इसको मैं क्लियर कर देता हूं कि ये चीजें कैसे कैलकुलेट होंगी। देखो f of a plus h का क्या मीनिंग है, f of a minus h क्या कहना चाहता है, और एफ ऑफ ए कंटिन्यूटी के अंदर हालांकि ये सारी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, एक बार फिर से ये मैं क्लियर करता हूं। एफ ऑफ ए यहां से स्टार्टिंग लेते हैं, जो कि बताता है बच्चों वैल्यू ऑफ फंक्शन को। Value of function at a point At a point x is equal to a. X is equal to a पर फ़ंक्शन की वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे, गिवन होगा क्वेश्चन के अंदर वहाँ से। और f of a plus h का मतलब ये हो जाता है x is greater than a पर जो फ़ंक्शन डिफाइंड है, वहाँ से आप a plus H के ऊपर इसकी वैल्यू निकालेंगे। और x less than a पर जो फ़ंक्शन डिफाइंड है, उससे आपको मिलेगा f of a minus h. तो ओवरऑल वही तीन साइन जो हमने कंटिन्यूटी के अंदर डिस्कस किए थे, उन्हीं पे पूरा क्वेश्चन चलना है। और इनको बिल्कुल पहले सेपरेट कैलकुलेट कर लो, फिर उसके बाद यहाँ फॉर्मूले में पुट करते हुए आप आंसर निकालने की कोशिश करना। जैसे इसी के ऊपर बेस्ट एक क्वेश्चन हम लोग लेते हैं बच्चों, हमारी एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 9 है ये। Prove that the function f given by f of x is equal to mod of x minus 1, x belongs to R is not differentiable. Proof करना है at x is equal to 1. पहले से पता है कि फ़ंक्शन नॉट डिफरेंशिएबल होना, यानी कि right hand derivative is not equal to left hand derivative. दोनों को कैलकुलेट करने की बारी आएगी। मॉड का कोई भी क्वेश्चन आए, जैसा कि मैंने कंटिन्यूटी में भी बताया था, सबसे पहले मॉडुलस फ़ंक्शन को आप डिफाइन करते हुए आगे बढ़ेंगे। F of x is equal to, directly भी किया जा सकता है, लेकिन आप कॉमन मेथड रखो तो x is greater than one और x less than one, x greater than equal to one और x less than one पर ये मॉड जो डिफाइन होगा बहुत अच्छे से पता हमें, ये होगा x minus one positive के साथ ओपन होगा और ये माइनस साइन के साथ आप ओपन करते हुए इसको लिख दो। अब वन के ऊपर हमें डिफरेंशिएबिलिटी डिस्कस करनी हो या प्रूफ करनी हो, प्रोसेस कॉमन रहेगा। आप बच्चों राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला लिखेंगे सबसे पहले। राइट हैंड डेरिवेटिव का standard formula, limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon h. Okay, अब यहाँ फिर से क्लियर कर देता हूँ ए क्या है। ए वो पॉइंट होता है जिसके ऊपर आप कंटिन्यूटी या डिफरेंशिएबिलिटी को डिस्कस करते हैं। X is equal to one, two कहता तो टू, थ्री कहता तो थ्री, माइनस वन कहता तो माइनस वन। फाइनली ए की वैल्यू बनती है बच्चों वन। सबसे पहले उसे रिप्लेस कर दें आप, limit h tends to zero f of one plus h minus f of one upon h. Okay, यहाँ तक तो कोई दिक्कत है नहीं। सिंपल फॉर्मूला लिखा, जिस पॉइंट के ऊपर डिफरेंशिएबिलिटी को आप चेक कर रहे हैं या प्रूफ कर रहे हैं, वहाँ से आपने ए की वैल्यू को डिसाइड किया। मान लो अगर x की जगह टू होता तो ए की जगह मैं क्या पुट करता, टू पुट करता। इतना लिखने के बाद F of one plus h और एफ ऑफ वन, और इसी तरीके से लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में जरूरत पड़ती है बच्चों इस जगह पर वन माइनस एच। चाहो तो राइट हैंड साइड में या शुरू में ही इन तीनों चीजों को बहुत सेपरेटली कैलकुलेट कर लो। जैसे मैं बताता हूं, सबसे पहले हम एफ ऑफ वन की बात करते हैं। एफ ऑफ वन कैसे आएगा बच्चों, कोई गलती नहीं होनी चाहिए, बहुत सिंपल सा पार्ट है। ये देखो, इक्वलिटी के ऊपर वैल्यू निकालनी होती है फंक्शन की। X is equal to one पर दिया गया फंक्शन क्या है, x minus one. तो एफ ऑफ वन क्या बनेगा, x की जगह आप वन पुट करेंगे, वन माइनस वन कितना हो जाता है, जीरो। ओके, अब हम बात करते हैं f of one plus h की। तो वन प्लस एच इस फंक्शन की value x is greater than one के आगे जो फंक्शन लिखा हुआ है यहां से मिलने वाली है। F of x is equal to x minus one, तो f of one plus h क्या होगा, x की जगह आप क्या रिप्लेस कर देंगे, वन प्लस एच। तो ये वन प्लस एच आपने पुट किया, माइनस वन, और ये आ जाता है बच्चों एच। ओके, और इसी तरीके से f of one minus h को भी बहुत सेपरेटली कैलकुलेट कर लो ताकि गलती नहीं होगी, बिल्कुल सीधा वैल्यू पुट करेंगे हम लोग। वन माइनस एच की वैल्यू निकालेंगे लेस देन वन पर जो फंक्शन डिफाइंड है उससे। x की जगह क्या पुट करेंगे आप लोग, वन माइनस एच। ये देखो x की जगह आप क्या पुट कर रहे हैं, one minus h minus one, ये माइनस बाहर है, सिंपल इस x की जगह आपने वन माइनस एच पुट किया, देखो वन से one cancel, minus h minus into minus कितना आ जाएगा, प्लस एच। अब इस फॉर्मूले के अंदर इस वैल्यू को रिप्लेस कर दो, लिमिट, क्योंकि फिलहाल तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, मॉड का x minus one double triple mod के ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं, तो वहां पर फिर इस जगह कैलकुलेशन नहीं बिगड़ेगी बच्चों। सेपरेटली अगर इसे आपने निकाल लिया तो बहुत इजी गोइंग आंसर मिलेगा आपको। F of one plus h की वैल्यू कितना है, एच। एफ ऑफ वन की वैल्यू हमने निकाली बच्चों कितनी है, जीरो अपॉन एच। एच से एच कैंसिल होगा, फाइनली आपको लिमिट मिलती है यहां पर one. This is the right hand derivative. Okay, formula एक ही वैल्यू पुट करी, इन तीनों चीजों के ऊपर एक बार फिर से मैं बोल देता हूं, x is equal to one पर जो फंक्शन डिफाइंड है उससे वैल्यू आएगी, x is greater than one पर जो फंक्शन डिफाइंड है उससे वैल्यू आएगी, और x less than one पर जो फंक्शन डिफाइंड है उससे आप वैल्यू फाइंड करेंगे और फॉर्मूले में पुट करते हुए आप यहां पहुंचेंगे। ये हुआ बच्चों राइट हैंड डेरिवेटिव। बहुत ध्यान से देख लो अच्छे से। इसी जगह लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव को मैं डिस्कस करने वाला हूं, छोटे छोटे जो चेंजेस हैं ताकि आप लोगों को जो डिफरेंस है वो भी पता चल जाए। तो राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के बीच का डिफरेंस क्या होगा जरा देखें। अब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात कर रहे हैं, a plus H की जगह पर क्या बोला था मैंने, a minus H, केवल इतना सा change, f of a same रहेगा और इस h की जगह पर बच्चों आता है माइनस एच। तो क्या डिफरेंस हुआ, वन प्लस एच की जगह क्या हो जाएगा, वन माइनस एच आ जाएगा, यहां माइनस एच आ जाएगा। और f of one minus h की वैल्यू देखो कितना है, एच। एफ ऑफ वन नहीं बदलेगा, सेम, लेकिन ध्यान दो यहां माइनस एच है, तो h upon minus h finally मिलेगा minus one. So right hand derivative is not equal to left hand derivative. So given function is not differentiable at x equal to 1. ये स्टेटमेंट दे फाइनल आंसर। और देखें बुक का ही क्वेश्चन नंबर 10 है ये 5.2 एक्सरसाइज का, जैसा मैंने कहा था केवल दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, दोनों में बता देता हूं। अब इस बार बच्चों जो क्वेश्चन है वो है जीआईएफ के ऊपर, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के ऊपर, बहुत क्लियर लिखा हुआ है। Prove that, prove that the greatest integer function defined by x lie from 0 to 3 is not differentiable. Again proof करना है बच्चों, not differentiable at x equal to 1 and 2. 1 पे मैं बता देता हूं, 2 पे आप अपने आप करना। पहले से हमें बहुत अच्छे से पता है कि R S D is not equal to L S D आने वाला, लेकिन उनकी जो भी वैल्यूज निकल के आती हैं वो बच्चों सही आनी चाहिए, ऐसे नहीं कि कुछ भी। तो देखो डिस्कस करते हैं इसको हम लोग। सबसे पहले ग्रेटेस्ट इंटीजर का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, ये दो चीजें बहुत सेपरेटली देखो। In form of greatest integer G I F A plus H, H बहुत स्मॉल क्वांटिटी ग्रेटर देन 0 की साइड पर अगर बात करें तो, तो ए प्लस एच की वैल्यू बच्चों ग्रेटेस्ट इंटीजर में ए होगी, एज ए फॉर्मूला इसको याद रख लो। और ए माइनस एच की वैल्यू ए माइनस वन से आप कैलकुलेट करेंगे। जैसे अगर मैं 1 पे बात करूं तो ए की वैल्यू 1 होगी, तो 1 प्लस एच क्या लिखा जाएगा, A plus H equal to A, तो 1 प्लस एच इक्वल टू कितना हुआ 1। और 1 माइनस एच की अगर मैं बात करूं, A minus H equal to है ए माइनस वन, तो 1 माइनस एच होगा बच्चों 1 माइनस वन, ए की जगह क्या पुट करोगे, 1 पुट करोगे, कितना आया 0। तो इस तरीके से 1 प्लस एच 1 माइनस एच मैंने पहले ही सेपरेटली कैलकुलेट करके बता दिया ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के केस में। अब राइट हैंड डेरिवेटिव की बात करते हैं। ये देखो right hand derivative is equal to limit, अब थोड़ा सा मैं डायरेक्ट लिखता हूं, 1 पर चेक कर रहे हैं हम लोग, तो ये बनेगा f of 1 plus h minus f of 1 upon h. Value put कर देते हैं। देखो limit h tends to 0, function है जी I F आपके पास, तो ये बना 1 प्लस एच, एफ ऑफ 1 होगा ग्रेटेस्ट इंटीजर 1 के साथ अपॉन एच। अब ये जी I F है, सिंपल ब्रैकेट नहीं है, तो जी I F का डेफिनेशन यूज में लेते हुए जब आप 1 प्लस एच की वैल्यू लिखेंगे तो वो आएगी बच्चों 1, और 1 का ग्रेटेस्ट इंटीजर 1 ही रहना है अपॉन एच। फिर आगे बढ़ो, limit h tends to 0, 0 upon h, final calculation यहां होनी चाहिए, एंड 0 अपॉन एच क्या हो जाएगा बच्चों 0, तो जो राइट हैंड डेरिवेटिव है वो निकल के आएगा 0। ओके, ये दोनों रिजल्ट्स डायरेक्टली याद रखो, कोई सा भी जीआईएफ आ जाए डायरेक्ट यहाँ से कैलकुलेट कर पाओगे और इस फॉर्मूले के साथ आप आगे बढ़ो। फिर इसी जगह हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव को डिस्कस कर रहे हैं, ध्यान देना जो भी चेंजेस हैं ताकि डिफरेंस पता चलेगा। वन प्लस एच की जगह क्या करना है हमको, वन माइनस एच, डिनोमिनेटर में माइनस का साइन, केवल ये डिफरेंस होता है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के अंदर। तो यहाँ भी प्लस की जगह क्या आ जाएगा, माइनस, यहाँ भी क्या होगा, माइनस। अब जरा इस पर ध्यान दो, greatest integer one minus h की वैल्यू क्या है, जीरो। तो बच्चों यहाँ वन नहीं बल्कि कितना होगा, जीरो होगा, ये वन वन ही रहना है। फिर आगे कैलकुलेशन बढ़ी हमारी, finally zero minus one minus one upon h, पहुंच गए यहाँ पर। और जैसे बच्चों आप एच की जगह पर ये माइनस है, सॉरी माइनस एच यहाँ पर भी रहेगा, minus minus cancel, one upon h. और जैसे ही आप लिमिट लेते हैं तो वन बाई जीरो, और वन बाई जीरो का मतलब हो जाएगा बच्चों इन्फानाइट, यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव यहाँ पर डिफाइंड नहीं है। और R S D is not equal to L S D का केस भी बन रहा है, इसका मतलब दिया गया फंक्शन क्या होगा, नॉट डिफरेंशिएबल होगा। तो डिफरेंशिएबिलिटी से रिलेटेड बच्चों ये दो छोटे क्वेश्चन, फिर एक बहुत ही अच्छा और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं जो कंटिन्यूटी के ऊपर भी पूछा जाता है, डिफरेंशिएबिलिटी के ऊपर भी पूछा जाता है। आया हुआ क्वेश्चन है, discuss the differentiability of the function at x is equal to one and two. Okay, differentiability को डिस्कस करना, ये मेजर क्वेश्चन बन के आया था बच्चों, और इसमें दोनों चीजें पूछी गई थी, discuss the continuity and differentiability of the function. तो बच्चे एक तो कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी का लिमिट का जो कंसेप्ट है लिखने में बड़ा जोर आता है, उसको अवॉइड करते हैं। मैं फिर याद दिला दूं, जब हमने कॉपीज चेक की बोर्ड की तो उस दौरान यहां पर यह चीज देखने में आई कि कई स्टूडेंट्स ने इसको जो है ग्राफिकल तरीके से रिप्रेजेंट किया हुआ है, ग्राफ बना दिया, जो डिफरेंशिएबिलिटी है उसके बारे में लिख देते हैं कि x is equal to one and two is a sharp corner point so that the given function is not differentiable. तो इस तरह के स्टेटमेंट यूजलेस होंगे बोर्ड में। मेजर क्वेश्चन है, कंसेप्ट वही होगा जो मैंने बताया है। ओके, तो मॉड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन जब आता है तो मॉड की डेफिनेशन को यूज में लेते हुए आगे बढ़ेंगे, मॉड को डिफाइन करेंगे, फंक्शन को क्रिटिकल पॉइंट्स के ऊपर डिफाइन करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। तो इन दोनों को जीरो, बिल्कुल एग्जैक्ट प्रोसेस, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, और यहाँ जो चीज बता रहा हूं बच्चों आगे भी यूजफुल होगी। हम लोग मोनोटोनिसिटी पढ़ने वाले हैं, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में मैक्सिमम मिनिमम पढ़ने वाले हैं। तो मॉड का कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले उसको डिफाइन करो, वहां से चीजें बहुत क्लियरली पता चलेंगी। तो जो भी क्रिटिकल, इन दोनों को जीरो करो, यहां से जो भी x की वैल्यू निकल के आती है उससे पहले overall interval minus infinite to plus infinite को आप लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ से बच्चों आती है x की वैल्यू वन, यहाँ से वैल्यू आती है x की टू, ओके। अब पूरा जो minus infinite to plus infinite R के ऊपर जब हम बात कर रहे हैं तो overall three sub interval create होते हैं। अब इन तीनों सब इंटरवल के अंदर आपका ये मॉड क्या फंक्शन क्रिएट करके देता है ये हमें देखना है। क्या क्या इंटरवल बने पहले मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ। वन से लेफ्ट की बात कर रहे हैं यानी कि x लेस देन वन। यहाँ जो सब इंटरवल होगा वो होगा बच्चों वन से टू। वन और टू को इंक्लूड करने के लिए आप इक्वलिटी होल्ड कर लें और ये होगा आपका x is greater than two. तो इस दिए गए फंक्शन को इन सब इंटरवल्स में जब आप डिफाइन करेंगे तो फंक्शन क्या वैल्यू देता है, क्या एक्सप्रेशन देता है, ये हम देखें। One and two and this is x is greater than two, okay. देखते हैं, बहुत सिंपल सा प्रोसेस होता है, यूं तो डायरेक्टली भी पता चल जाता है लेकिन कई स्टूडेंट को यहाँ प्रॉब्लम रहती है। बहुत आराम से तसल्ली से इसको बहुत इजी गोइंग में क्लियर कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बच्चों x लेस देन वन यानी कि इस सब इंटरवल की हम बात कर रहे हैं, ओके। तो आपको कुछ नहीं करना, इस सब इंटरवल में से एक सूटेबल पॉइंट आप कंसीडर करें। यूं मान लो वन के जस्ट लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आएगा, जीरो आएगा। बच्चों मोड को भूल जाओ, आप केवल x की जगह पर अभी फिलहाल जीरो पुट करो और साइन को देखो कौन सा साइन मिलेगा हमें, माइनस। मॉड के अंदर दो ही तो बातें डिसाइड करनी है कि कहाँ प्लस आएगा और कहाँ माइनस आएगा, तो यहां से आपको ये चीज पता चल जाएगी। तो यहाँ माइनस, यहाँ पर भी माइनस, इसका मतलब आप जब मॉड को ओपन करेंगे बच्चों तो दोनों मॉडुलस माइनस के साथ ओपन करेंगे, ये माइनस एक्स माइनस टू, ठीक है। फिर जब वन और टू की बात आती है तो इस सब इंटरवल में जो भी सूटेबल पॉइंट, जैसे मिड पॉइंट ही ले लो, 1.5 आपने लिया, x की जगह पुट किया 1.5 माइनस वन प्लस साइन दे रहा है और ये माइनस साइन देता है बच्चों, तो पहला वाला जो मॉड है वो प्लस के साथ ओपन कर दो और सेकंड वाला जो मॉड है वो माइनस के साथ ओपन कर दो, ओके। अब x ग्रेटर देन टू यानी कि इस सब इंटरवल की बात कर रहे हैं तो टू के जस्ट आगे क्या आना है, थ्री आना है। थ्री पुट करके देखो, three minus one plus three minus two plus, दोनों मॉडुलस को आप प्लस के साथ ओपन कर दें। अब ये जो भी फॉर्म आती है इसको सॉल्व कर लो एक बार, बहुत सिंपल होता है। इसको देखें जरा क्या बन रहा है, देखो minus two x minus minus plus and minus minus plus, minus two x plus three. पता चला साइन कैसे आ रहे हैं, एक बार फिर से बता देता हूं। इन सब इंटरवल्स में सूटेबल पॉइंट यहाँ पुट करते हुए एक जनरल फॉर्म में साइन डिसाइड करो और वो साइन यहाँ पर अप्लाई करो, है ना। और फिर इसको सॉल्व करते हुए डायरेक्टली आप लोग यहाँ पर पहुंचे, क्वेश्चन इसी जगह से स्टार्ट होगा। अब इसको मैं थोड़ा मिटा देता हूँ। इसको सॉल्व करने के बाद जो चीज बन रही है वो क्या बन रही है बच्चों, minus two x plus three minus two x plus three, okay. यहां देखो x से x गया, टू माइनस वन वन, इस जगह जो चीज बनती है बच्चों वो है वन।
बहुत सिंपल है। और यहाँ देखो x x two x two x minus three, two x minus three. तो इस तरीके से मॉड से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए सबसे पहले यहाँ पहुँचना है। Then इसके बाद का काम आसान है। डिस्कस the, इस तरह का कोई भी वर्ड निकल के आता है तो मैंने कंटिन्यूटी के अंदर भी बताया था, यूँ तो बहुत सारे पॉइंट हैं हम कहाँ कहाँ डिस्कस करेंगे, बट जो पॉसिबिलिटी बनती है वो किन पॉइंट्स के ऊपर बनती है बताओ, किन पॉइंट्स के ऊपर पॉसिबिलिटी बनेगी सोचो। कंटिन्यूटी के अंदर बताया था, एक स्टेटमेंट काम में लिया था हम लोगों ने, we know that the possible point of discontinuity are. तो उसी तरीके से यहाँ पर एक स्टेटमेंट आप लोग लिखेंगे, we know that the possible point of non differentiability are, और वो दो पॉसिबल पॉइंट होंगे बच्चों वन और टू। इसी के ऊपर हम लोगों को डिस्कस करना है, बाकी जगह फंक्शन क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा। यही आपके शार्प कॉर्नर पॉइंट बनते हैं। तो एक पार्ट मैं बता देता हूं यहाँ पर, प्रोसेस वही है, वन पर हम डिस्कस करते हैं पहले, वन पर सेपरेट, फिर उसके बाद टू पर सेपरेटली इसको डिस्कस करना है। तो देखो इस चीज में सबसे पहले वन की बात करते हैं हम लोग। ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, अब फॉर्मूला याद हो गया होगा, limit h tends to zero, एक स्टेप मैं आगे लिख रहा हूं, one plus h minus f of one upon h, चलेगा इतना। और इसमें जो तीन टर्म आती है उनको सेपरेट कैलकुलेट करने के बारे में मैंने कह रखा है। चलो ये फॉर्मूला बाद में लिखते हैं, पहले इन तीनों चीजों को मैं बहुत फिर से एक बार बताता हूं। क्वेश्चन के अंदर जब आप वन के ऊपर चाहे कंटिन्यूटी की बात करें चाहे डिफरेंशिएबिलिटी की, इनकी जरूरत पड़ने वाली है। तो f of one plus h क्या होगा देखते हैं हम लोग। तो वन प्लस एच का मतलब है आपको सीधा सीधा x is greater than one को ढूंढना है। ये देखो x is greater than one यहां नजर आता है, x is greater than one पर फंक्शन की वैल्यू डायरेक्ट नजर आ रही है कितनी बच्चों, वन। और एफ ऑफ वन का मतलब x is equal to one पर फंक्शन क्या है, तो वो भी वन ही है। देख रहे हो इक्वलिटी के ऊपर भी वन ही आ रहा है, ये वन लिया हमने। और एक चीज और निकाल लेते हैं हम लोग जिसकी जरूरत पड़ेगी, f of one minus h. तो यहां देखते हैं आप एक्स लेस देन वन, ये रहा एक्स लेस देन वन, और इसके जस्ट आगे जो फंक्शन दिया हुआ है एफ ऑफ एक्स अगर इतना है बच्चों तो f of one minus h क्या होगा। ये फंक्शन ही क्यों काम में ले रहे हैं लेस देन वन, क्योंकि वन माइनस एच की बात कर रहे हैं। दोनों तरीके से मैंने बता दिया, वन माइनस एच आता है, लेस देन देखें, फंक्शन देखें, यहाँ से फंक्शन डिसाइड करके एक्स की जगह रिप्लेस करेंगे वन माइनस एच, और यहाँ से आप फंक्शन निकालते हैं तो एक्स की जगह पर, इस एक्स की जगह पर वन माइनस एच, ठीक है, एंड प्लस थ्री, और इसको सिंप्लीफाई करके यहीं रख लो बच्चों। तो ये आ जाता है आपका minus into minus plus two h, ये देख रहे हो, plus two h and three minus two plus one. इसको यहीं सिंप्लीफाई कर लो, तीनों चीज आ गई। इससे आर एस डी भी निकल जाएगा, एल एस डी भी निकल जाएगा इन तीनों चीजों से। यहां पर एफ ऑफ वन लिख लो, F of one. अब जरा फॉर्मूले को काम में लेते हैं। अब यहाँ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी बच्चों, केवल इन तीनों से काम चल जाएगा। तो देखो राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला मैं लिख रहा हूं, ये अगले स्टेप पे चलते हैं। तो ये तीनों टर्म्स आ चुकी हैं हमारे पास, एक बार चेक कर लो कोई वैल्यू गलत ना हो। टू एच ये हो गया था, three minus two plus one, yes next. तो ये राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला लिखा आपने, limit h tends to zero f of one plus h minus f of one, point को सेटिस्फाई कराते हुए एक स्टेप आगे मैंने लिखा है। पहले आप स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखें ए प्लस एच, ए वो पॉइंट जिसके ऊपर आप डिफरेंशिएबिलिटी को डिस्कस कर रहे हैं, ये मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। अब f of one plus h की वैल्यू जो आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं बच्चों, ये देखो कितनी है वन, और एफ ऑफ वन भी कितना है वन, तो one minus one upon h limit, presentation बिल्कुल यही होना चाहिए, जल्दबाजी में गड़बड़ ना हो। Zero by h, zero by h, and पहले इस पे फोकस करो, लिमिट का काम बाद में है, फाइनाइट वैल्यू की तरफ बढ़ो। जीरो बाई एच कितना आ जाता है जीरो, ठीक है। और एल एच डी भी बता देते हैं, limit h tends to zero f of one minus h f of one minus h आता है, इसका ध्यान रखना, यही दो डिफरेंस बताए थे मैंने। F of one minus h जो कि आप ऑलरेडी निकाल चुके होंगे, ये देखो f of one minus h कितना है two h plus one, limit h tends to zero two h plus one, f of one की वैल्यू बच्चों कितनी थी वन, वो कॉमन रहेगी same, upon minus h. Calculation one से वन गया, एच से एच गया, कितना आता है minus two. R H D is not equal to L H D, the given function is not differentiable. तो इस तरीके से आप डिफरेंशिएबिलिटी को बड़ी आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन आ जाए, प्रैक्टिस करनी है तो कंटिन्यूटी के अंदर जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं उन सबको डिफरेंशिएबिलिटी के ऊपर लेके आ जाओ, वहां से प्रैक्टिस कर लो। प्रोसेस कॉमन रहेगा जो इन तीन चार क्वेश्चन में मैंने बताया। देखो बच्चों, एक्सरसाइज 5.2 एंड 5.4 की अगर बात करें तो डिफरेंशिएशन का केवल एक बेसिक पार्ट है जिसके अंदर आप लोगों को प्रोडक्ट रूल, क्वोशेंट रूल और चेन रूल देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले जो डेफिनेशन है डिफरेंशिएशन का उसको समझते हैं। इसका फिजिकल जो मीनिंग है वो भी यहाँ से हम लोग समझ पाएंगे और साथ के साथ यहाँ से first principle method of differentiation भी डिस्कस होगा। देखें जरा, definition of differentiation. Differentiation is a process of finding a derivative. बच्चों एक प्रोसेस है डिफरेंशिएशन जिससे कि आप लोग डेरिवेटिव फाइंड करते हैं। तो बात आती है डेरिवेटिव क्या है। Derivative is a instantaneous rate of change in a quantity with respect to another quantity. तो जो रेट ऑफ चेंज है वो जो फिजिकल मीनिंग को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा उसी को हम लोग मैथमेटिकल टच के साथ आगे बढ़ा रहे हैं।
देखो y is equal to f of x, अगर कोई भी एक फंक्शन हम लोग लेते हैं बच्चों और x के अंदर जो स्मॉल चेंज है उसको डेल्टा x से रिप्रेजेंट कर दें और इसी के कॉरस्पॉन्डिंग y में जो चेंज होगा उसको हम डेल्टा y से अगर रिप्रेजेंट करें तो एक इक्वेशन आपके पास आता है y plus del y is equal to f of x plus delta x। अब ये दो इक्वेशन आपके पास है, equation number one and equation number two. Y में चेंज को कैलकुलेट करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, इक्वेशन टू माइनस वन करें, इससे आपको डेल्टा y मिलेगा, y से y cancel होगा और इधर बनता है f of x plus delta x minus f of x। अब y में x के रेस्पेक्ट में एवरेज रेट ऑफ चेंज अगर हमें फाइंड करना है तो इसके लिए हम क्या करते हैं, दोनों साइड को डेल्टा x से डिवाइड करते हैं। दोनों साइड से आप डेल्टा x से डिवाइड कर देना इसी इक्वेशन को। तो ये जो delta y upon delta x है इसको हम लोग रीड करते हैं average rate of change in y with respect to x। फिर एवरेज रेट ऑफ चेंज से हम जाते हैं इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज पर। तो इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज पर जाने के लिए आपको दोनों तरफ लिमिट लेना होगा, limit delta x tends to zero, और इसको दोनों तरफ हमने लिमिट लिया, limit delta x tends to zero. तो यहाँ से आप लोगों का एक फार्मूला डेवलप होगा बच्चों। इसी फार्मूले को आप लोग first principle method of differentiation भी कहेंगे। आगे देखो, अब ये जो पूरा कंप्लीट देखो जो डेफिनेशन जो बन रही है डिफरेंशिएशन की जो मैंने बोली थी वो यहाँ लिखा हुआ है किस तरीके से, instantaneous rate of change in y with respect to x, जिसको हम सिंबॉलिकली इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इसका जो फाइनल रिप्रेजेंटेशन है वो बनेगा बच्चों dy by D x. इस पूरे का जो कंप्लीट नोटिफिकेशन बनता है वो उसको हम लोग लिखते हैं dy by d x. dy by d x लिखते जरूर है, ले, लेकिन ये वास्तव में बच्चों होता नहीं है। एग्जैक्टली ये होगा d by d x of y, differentiation of y with respect to x. D by d x just एक ऑपरेटर की तरह काम करता है जो ये बताता है कि y का x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है। dy by D x का मीनिंग ये बिल्कुल भी नहीं है dy divided by d x, इसका मीनिंग बिल्कुल भी नहीं है। इसका एग्जैक्ट जो रीड करने का तरीका है वो है d by d x of y। तो dy by d x is equal to क्या बनता है, देखिए जरा, dy by d x is equal to, अब यहाँ एक छोटा सा वर्क हम और कर रहे हैं, ये जो डेल्टा x है इसको अगर h मान लिया जाए तो ये बनता है limit h tends to zero f of x plus h minus f of x upon h okay तो ये जो फार्मूला डेवलप हुआ है बच्चों, यही अपने आप में एक first principle method of differentiation को भी रिप्रेजेंट करता है। साइन एक्स एक फ़ंक्शन है और उसका जो डेरिवेटिव है वो जो कॉस एक्स है, वो इस फॉर्मूले की हेल्प से आप लोग प्रूव कर सकते हैं। तो सभी ट्रिग्नोमेट्रिक, सभी एल्जेब्रिक जितने भी फॉर्मूले हमारे पास हैं, जो हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे भी, उनका प्रूफ आप इस मेथड के साथ दे सकते हैं। हालाँकि इस तरह का कोई क्वेश्चन जनरली एग्जाम में पूछा नहीं जाता, लेकिन फिर भी हम लोगों को प्रिपेयर रहना चाहिए। फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड के ऊपर कोई क्वेश्चन वैसे पूछा नहीं जाता, बट आ जाए तो आप इस फॉर्मूले की हेल्प से बड़ी आसानी से उसको कर सकते हैं। इसके जस्ट बाद फिर हम लोग फॉर्मूले वगैरह डिस्कस करते हुए बेसिक पार्ट को और डिस्कस करते हैं। देखो, ये कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं जो आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। First for algebraic, x to the power n, e to the power x, a to the power x, l n x. जैसे ये सब याद भी होंगे, फिजिक्स में इतना सा पढ़ लिया होता है पहले से, ये सारी चीजें पता है, बट यहाँ क्लियर कर दूं थोड़ा एल एन एक्स के बारे में। बुक के अंदर ये सिंबल आपको देखने को नहीं मिलेगा बच्चों, एल एन एक्स। तो एल एन एक्स का मतलब है यहाँ पर लॉग एक्स। अब जब लॉग एक्स की बात आती है तो बेस ई अंडरस्टूड रहेगा, है ना, और बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ अगर बात करें तो आप इसको मॉड के साथ रिप्रेजेंट करते हुए लिखें। तो L N x log base e x log base e mod of x, इस तरीके से आप लोग इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि इसका डिफरेंशिएशन यहाँ दिया हुआ है। तो इस सब फॉर्मूले देख लो एक बार अच्छे से। अभी हम क्वेश्चन करेंगे साइन का कॉस, कॉस का माइनस साइन, एक रिवीजन हो जाएगा, पढ़ तो रखे होंगे। टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स, कॉट का cosec square x, sec x का sec x into tan x and cosec x का minus cosec x into cos x. Okay, तो ये बच्चों जहां जहां कॉस, कॉट और कॉसेक आ रहा है, थोड़ा साइन का ध्यान रखना, एक तो माइनस आएगा, है ना। कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन ऑलवेज जीरो। लेकिन x to the power n से रिलेटेड कुछ चीजें मैं और डिस्कस करूंगा। X to the power n, x का डिफरेंशिएशन, एक्स स्क्वायर का, एक्स क्यूब का, ये तो बिल्कुल डायरेक्टली बता ही सकते हो। एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, इस फॉर्मूले के साथ अगर मैं बात करूं, पावर कितनी है बच्चों, वन, क्या बना one, x to the power one minus one, x to the power zero कितना वन, एक्स स्क्वायर, पावर आगे आएगी एक कम होगा टू एक्स, पावर आगे आएगी एक कम होगा थ्री एक्स स्क्वायर। लेकिन ये सब चीजें तुम्हें पता है, मैं यहाँ जो चीज डिस्कस करने वाला हूं बच्चों वो ये है, कुछ ऐसे रिजल्ट्स हैं जो आप लोग क्वेश्चंस के दौरान डायरेक्टली काम में लेना, जैसे इसी जगह मैं क्लियर करता हूं, वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन इसी फॉर्मूले से आता है, कैसे आ रहा है ये मैं बता रहा हूं। आप क्या करें, पहले वन अपॉन एक्स को लिखेंगे x to the power minus one. देखो एन की वैल्यू क्या है? माइनस वन ये फॉर्मूला लगाते हैं आप। ये डेरिवेटिव निकाल रहे हैं। Minus one minus one and minus one minus one x to the power minus two और इसको सॉल्व करने पर ये बना minus one upon x square. तो बेटर होगा इस तरह के छोटे छोटे से रिजल्ट्स अगर हमें डायरेक्ट याद हो तो ज़्यादा अच्छा है। वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना? Minus one upon x square. ठीक है? कैसे आया मैंने बताया? तो इसी तरीके से और भी हैं, और भी रिजल्ट्स हैं जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ। ये वाला पार्ट मैं हटा देता हूँ। वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या लिखोगे? Minus one upon x square. तो अगर बच्चों मैं आपसे पूछ लूँ, इसी चेन में आगे वन अपॉन एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन आएगा कैसे मैंने बताया, बट आप डायरेक्ट याद रखें। ये होगा बच्चों minus two upon x cube. फिर मैं आपसे पूछ लूँ वन अपॉन एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन, तो ये होगा बच्चों minus three upon x to the power four. एक रूल क्रिएट हो रहा है, बहुत ध्यान से देखो। इन सब की पावर बढ़ रही है, वन टू थ्री की जगह क्या हो गया? टू थ्री फोर, और ये जो पावर है ऊपर जाके माइनस में चली जाती है, इसकी पावर कितनी है? वन। तो इस तरीके से डायरेक्टली याद रख सकते हो। जरा बोल के बताओ मुझे, x to the power अगर मैं बोल देता हूं यहाँ पर 99 का डिफ्रेंशिएशन लिखो फटाफट, क्या बोलोगे? इसी रूल के अकॉर्डिंग इसका डिफ्रेंशिएशन तुरंत लिखना आना चाहिए बिना पावर को ऊपर ले जाए। तो ये बनेगा बच्चों minus ninety nine upon x to the power hundred. तो इस तरह के छोटे मोटे रिजल्ट्स। एक छोटा सा पार्ट और इसी जगह पर वही मैं लिख देता, x to the power n से रिलेटेड ही है। रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन भी बच्चों याद रखो, आएगा कैसे, प्रोसेस वही है, इसको पहले पावर में ले जाएंगे आप, फिर डिफ्रेंशिएशन करेंगे, लेकिन रूट एक्स का फाइनली जो डिफ्रेंशिएशन है डायरेक्ट याद रखो, और वो होगा one upon two root x, one upon two root x. बाकी चीजें नॉर्मल है, स्टैंडर्ड है, डायरेक्टली याद रखना।